Hello everyone, study with Vipul Shahi channel पे आपका स्वागत है और आज हम डिस्कस करेंगे महत्वपूर्ण व्यक्तियों तथा उनके उपनामों के बारे में, साथ ही साथ उनसे जुड़े महत्वपूर्ण रोचक तथ्यों के बारे में जो कि कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस में पूछे गए हैं और पूछे भी जाएंगे। तो हम शुरू करते हैं अपना क्विज। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, who is known as father of Gujarat? तो इसका सही जवाब होगा रविशंकर महाराज। इनसे जुड़े तथ्यों को देखें तो वो एक सोशल वर्कर थे, साथ ही साथ फ्रीडम फाइटर भी थे, गांधी के फॉलोअर भी थे। उन्होंने पार्टिसिपेट करा था दांडी मार्च में और भूदान आंदोलन में। Next question, who is known as Desh Ratna? Desh Ratna के नाम से किन्हें जाना जाता है? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। जब हम इनसे जुड़े तथ्यों को देखते हैं जो बड़ा महत्वपूर्ण है, एग्जाम में पूछा जाता है कि 1934 में उन्हें चुना गया था प्रेसिडेंट इंडियन नेशनल कांग्रेस का, जो कि बॉम्बे सेशन बॉम्बे में आयोजित किया गया था। उसके अलावा जब सुभाष चंद्र बोस ने 1939 में रिजाइन किया from the post of president in Indian National Congress, तो इन्हें फिर से चुना गया प्रेसिडेंट के रूप में इंडियन नेशनल कांग्रेस के। साथ ही साथ जब जे बी कृपलानी ने रिजाइन करा था from the post of president in Indian National Congress, तो उन्हें तीसरी बार प्रेसिडेंट के रूप में चुना गया था इंडियन नेशनल कांग्रेस के। कब? तो 17 नवंबर 1947 में। इसके अलावा उन्हें फूड एंड एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के मिनिस्टर के रूप में भी चुना गया इंटरिम गवर्नमेंट में, कांग्रेस ने जो बनाया था इंटरिम गवर्नमेंट उसमें। उसके अलावा वो देश के पहले राष्ट्रपति थे और ऐसे राष्ट्रपति थे एकमात्र जिन्हें किसी भी पार्टी का मैंडेट प्राप्त नहीं था, बल्कि उन्हें कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा मैंडेट प्राप्त था और उन्हें 1962 में भारत रत्न से सम्मानित किया गया या नवाजा गया। Who is known as Bengal Kesari? तो इसका सही जवाब होगा आशुतोष मुखर्जी। जब इनसे जुड़े तथ्यों को देखेंगे तो ही वाज द प्रेसिडेंट, वो प्रेसिडेंट थे इनॉग्रल सेशन में। किसके इनॉग्रल सेशन के? तो इंडियन साइंस कांग्रेस के, जो कि 1914 में आयोजित किया गया। साथ ही साथ मुखर्जी सैडलर कमीशन के भी मेंबर थे। सैडलर कमीशन क्यों बनाया गया? तो एजुकेशन डिपार्टमेंट से रिलेटेड कमीशन था जो एजुकेशन पे रिपोर्ट तैयार कर रहा था, और वो 3 बार चुने गए थे प्रेसिडेंट के रूप में एशियाटिक सोसाइटी के। Next question, who is known as king maker of Indian history? भारतीय इतिहास के किंग मेकर किसे कहा जाता है? तो इसका सही जवाब होगा सैयद बंधु को। सैयद बंधु से जुड़े तथ्यों को देखें तो सैयद बंधु अब्दुल्ला खान और सैयद हुसैन अली खान को कहा जाता था ना। ये दो बहुत ही महत्वपूर्ण ताकतवर बुद्धिजीवी थे मुगल एम्पायर में। कब? तो एटीन सेंचुरी में औरंगजेब की मृत्यु के बाद।
Next question, who is called grand old man of British politics? British politics के ग्रैंड ओल्ड मैन किसे कहा जाता था? तो विलियम ई ग्लैडस्टोन को। जब हम इनसे जुड़े तथ्यों को देखेंगे तो वो एक लिबरल प्राइम मिनिस्टर थे, प्रधानमंत्री थे ब्रिटेन के, जो कि चार बार के चार बार प्रधानमंत्री बने। और उन्हें जाना क्यों जाता था? तो उनके मोरालिस्टिक लीडरशिप के लिए, साथ ही साथ उनके प्रयासों के लिए जो विश्व स्तर पर शांति फैलाने के लिए फैलाने में महत्वपूर्ण था। Next question, who is called pure heart? Pure heart के नाम से किन्हें संबोधित किया जाता था या जाना जाता था? तो इसका सही जवाब होगा मदर टेरेसा को। जब हम मदर टेरेसा से जुड़े तथ्यों को देखेंगे तो 1979 में उन्हें नोबेल प्राइज़ मिला, नोबेल पीस प्राइज़। वहीं 1980 में उन्हें भारत रत्न से नवाजा गया। Next question, who is known as rebel poet? Rebel poet के नाम से किन्हें संबोधित किया जाता था या किया जाता है? तो काजी नजरुल इस्लाम को। जब हम इनसे जुड़े तथ्यों को देखेंगे तो एक बंगाली पोएट भी थे, राइटर भी थे और म्यूजिशियन भी थे। Next question, who is known as Bihar Vibhuti? Bihar Vibhuti किसे कहा जाता है? तो अनुग्रह नारायण सिंह को कहा जाता है। जब हम इनसे जुड़े तथ्यों को देखेंगे तो वो बिहार के पहले डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर थे, साथ ही साथ फिनेंस मिनिस्टर भी थे और वे सदस्य थे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के, है ना। यह कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने ही संविधान, भारत के संविधान को लिखा था। Next question, who was called young Turk? Young Turk के नाम से किसे संबोधित किया जाता था? तो इसका जवाब होगा चंद्रशेखर को। चंद्रशेखर कौन थे? तो भारत के आठवें प्रधानमंत्री थे। और इसमें भी महत्वपूर्ण यह है कि he never held any government office. Next question, who is known as Swar Kokila? Swar Kokila के नाम से किसे जाना जाता है? तो लता मंगेशकर को। जब हम इनसे जुड़े तथ्यों को देखेंगे तो वो 2001 में भारत रत्न प्राप्त की, साथ ही साथ वो दूसरी ऐसी सिंगर थी एम एस सुब्बालक्ष्मी के अलावा जिन्हें यह सम्मान प्राप्त हुआ। एम एस सुब्बालक्ष्मी के अलावा दूसरी ऐसी सिंगर थी जिन्हें भारत रत्न से नवाजा गया। Next question, who is called Bihar Kesari? Bihar Kesari किसे कहा जाता है? तो डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह को या सिन्हा को। जब इनसे जुड़े तथ्यों को देखते हैं तो वो बिहार के पहले चीफ मिनिस्टर थे कांग्रेस से। उनका रीजन क्या था? तो 1946 to 1961। Next question, who is called Führer? तो इसका जवाब होगा एडोल्फ हिटलर। जब हम इनसे जुड़े तथ्यों को देखते हैं तो वे ऑस्ट्रियन बॉर्न जर्मन पॉलिटिशियन थे और डिक्टेटर रहे जर्मनी के। कब से? तो 1933 से 1945 तक। साथ ही साथ वो लीडर थे नाजी पार्टी के। Next question, who is called Punjab Kesari? Punjab Kesari किसे कहा जाता है? तो लाला लाजपत राय को कहा जाता है। जब हम इनसे जुड़े तथ्यों को देखेंगे तो एक विख्यात नेशनलिस्ट लीडर थे, साथ ही साथ उन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में। और लाल बाल पाल में वो लाल थे, लाला लाजपत राय। इन्होंने इनिशिएटिव लिया था पंजाब नेशनल बैंक के स्थापना का में। साथ ही साथ जब साइमन कमीशन भारत में आया तो उसका पुरजोर विरोध किया। इसी में चोटिल होने के कारण उनकी मृत्यु हो गई। Next question, who is known as Akbar of Kashmir? Kashmir के अकबर के नाम से किसे जाना जाता है? तो जैनुल आबदीन को। जब हम जैनुल आबदीन से जुड़े तथ्यों को देखेंगे तो वो गयासुद्दीन जैनुल आबदीन आठवां सुल्तान था। कहाँ का, किस डायनेस्टी का? तो शाह मीर डायनेस्टी का, कश्मीर का, जो कि कश्मीर का शासक था, राजा था। और वो क्यों जाना जाता था? बुद्ध शाह जो सब्जेक्ट था उसका। Next question, who is called grand old man of India? Dada Bhai Naoroji. ये बड़ा महत्वपूर्ण प्रश्न है, bpsc में बार बार पूछा जाता है इससे जुड़े तथ्यों को। जब हम ये तथ्य देखें कि वो लिबरल पार्टी के मेंबर थे ब्रिटिश पार्लियामेंट में, मीन्स हाउस ऑफ कॉमन्स में, और रिप्रेजेंट किस प्रोविंस को करते थे? तो फिंसबरी को, फिंसबरी सेंट्रल को। तो ये था आज से जुड़ा तथ्य या क्वेश्चंस। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियोज का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you.